एक समय आया था covid लॉकडाउन का, जब Google पर top trending सर्च में at home टर्म जो है वो wolrd वाइड ट्रेंड हुई थी। मतलब पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा लोग यही सर्च कर रहे थे how to make cake at home how to do workout at home grooming related things और ना जाने क्या क्या पर पिछले कुछ दिनों Google पे कुछ बहुत ही अजीब चीज़ ट्रेंड हुई और वो थी how to break arm at home और ये ट्रेंड आया था Russia से। तो ऐसी भी क्या ही मजबूरी थी कि लोग Google पर ये सर्च करने लगे कि घर पे रहते हुए अपना हाथ कैसे तोड़ें। सबसे पहले Google किसी भी चीज़ को top सर्च तब बनाता है जब पर्टिकुलर रीजन के 50 प्रतिशत से ज़्यादा लोग सेम ही चीज़ को सर्च करें। इस चीज़ को समझने के लिए शुरू से शुरू करते हैं। 24 February 2022 को Russia ने Ukraine पर हमला कर दिया और ऑफिशियली war डिक्लेयर कर दिया। Ukraine एक छोटा देश, कम पॉपुलेशन वाला और दूसरी तरफ़ Russia जो एक न्यूक्लियर पावर कंट्री है। जब पूरी दुनिया को लग रहा था कि Ukraine अब हारा, Ukraine के ऊपर कब्जा हो जाएगा, Ukraine सरेंडर कर देगा, तब भी आज छः महीने बाद तक भी Ukraine लगातार लड़ ही रहा है। दोनों कंट्रीज़ को बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका है, फाइनेंशियली भी, मैन पावर के हिसाब से भी, स्टिल अभी भी war रुक नहीं रहा है। अब जब Russia की मैन पावर को इतना ज़्यादा नुकसान हो गया तो इसे बैलेंस करने के लिए पुतिन ने एक पॉलिसी पास कर दी, जिसके चलते 18 से पैंसठ साल के जितने भी आदमी हैं उन्हें Russia से Ukraine भेजा जाएगा war को कंटिन्यू करने के लिए। पर वहाँ के हालात इस टाइम ये है कि Russia के लोग खुद ही प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि war को रोक दिया जाए, क्योंकि दोनों कंट्रीज़ में नुकसान तो बहुत ज़्यादा हो ही चुका है और साथ ही लोग अब पीस चाहते हैं, वो नहीं चाहते कि आगे ये लड़ाई चलती रहे, पर पुतिन रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। और उन आदमियों को बोल दिया गया कि तुम्हारे पास ज़्यादा समय नहीं है, अपने बैग्स पैक करें, अपनी फैमिली से मिले और अगले ऑर्डर का वेट करें जब उनको बताया जाएगा कि वो Ukraine के लिए कब रवाना होने वाले हैं। इस पॉलिसी के पास होते ही फिनलैंड, जॉर्जिया, मंगोलिया के बॉर्डर्स पर रातों रात पाँच से छः घंटे का जाम लग गया। कुछ लोगों ने दूसरा ज़रिया अपनाने की कोशिश करी और वो था बाय एयर, पर फ्लाइट्स की टिकट एकदम से पाँच गुना तक ज़्यादा बढ़ गई। जैसे रेफरेंस के लिए मॉस्को से इस्तानबुल की टिकट जो है वो इंडियन करेंसी के हिसाब से थी अट्ठाईस हज़ार चार सौ चालीस रुपये, पर पुतिन की पॉलिसी के अनाउंसमेंट के एकदम बाद वो टिकट्स का रेट हो गया दो लाख बीस हज़ार छः सौ दस रुपये। फिर भी लोग अपनी पूरी की पूरी जमा पूंजी लगाने को तैयार थे, बस Russia को छोड़ना चाहते थे। ये देखते हुए पुतिन ने मार्शल लॉ भी लगा दिया, जिसके चलते उन्होंने बोला कि 18 से पैंसठ साल के किसी भी आदमी को टिकट नहीं दी जाएगी। सात से आठ घंटे बाद अगली अनाउंसमेंट जो हुई वो ये थी कि आप लोगों के पास चार घंटे हैं, अपने बैग्स पैक करें, अपनी फैमिली से मिले और जो भी लोकेशन बताई गई थी वहाँ पे सबको इकट्ठा होना था और Ukraine के लिए रवाना होना था। साथ ही ये भी बोला गया कि अगर आप खुद नहीं आते हैं तो सोल्जर्स के द्वारा आपको घर से उठा लिया जाएगा।
अब वहाँ की पब्लिक ने जब ये कंडीशन फेस करी तो उनके दिमाग में और कुछ नहीं आया, बस पहले जो trending सर्च चल रही थी how to leave Russia, अब वो ट्रेंड शिफ्ट हो गया नीचे और फर्स्ट trending सर्च आ गई how to break your arm at home, घर पर अपना हाथ कैसे तोड़े। क्योंकि अगर आपका हाथ टूटा होगा, आपको कुछ ज़्यादा सीरियस injury होगी तो ऑब्वियसली आपको war करने के लिए नहीं भेजेंगे। वहाँ के लोगों के लिए अब ये लास्ट रिसोर्ट था कि वो किसी भी तरह से, चाहे अपने आप को नुकसान ही क्यों ना पहुँचाना पड़े, वो किस तरह से वॉर्स में जाने से बच सकते हैं। फ़िलहाल अभी कोई ऐसा अपडेट नहीं है कि कितने लोग अपने आप को हार्म पहुंचा चुके हैं इस चीज़ से बचने के लिए, एंड एक्चुअल में वो बच भी पाए हैं या नहीं, कितने लोग माइग्रेट कर चुके हैं, क्योंकि अभी ये प्रोसीजर चल ही रहा है। फिर भी आपके क्या व्यूज़ है, आपके आगे कभी ऐसी सिचुएशन आती है, आप Russia में होते तो आप इसमें क्या करते, वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। साथ ही अगर ये वीडियो इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल लगी हो तो do like share and comment. ऐसे ही और facts एंड इन्फो के लिए do subscribe Newbie Production.